बिल गेट्स जो कि बहुत बड़े टेक जायंट हैं, और वो उसके पास गए और कहा कि जी वन चाय प्लीज़।
पाकिस्तान में अलमिया है, अगर लड़का बाहर आके छेड़ेगा नहीं ना तो वो पता नहीं चलेगा वो मर्द है।
वो मर्द नहीं है जब तक औरत के ऊपर दबदबा नहीं होगा।
देखा जाए तो पाकिस्तानी के लिए ना यूएई के वीज़े भी बंद हो गए हैं। तो मैं देख रहा था कि इंडिया के जो वीज़े हैं ना वो जा लग रहे हैं, दुबई के वीज़े लग रहे हैं और पाकिस्तानी वीज़े भी बैन हो गए हैं।
जब मैंने पिक्चर्स देखी, मैं तो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा शौक ही शायद ये पिक्चर देख के हुआ था कि भाई इंडिया का लेवल चेक कर लें कि बिल गेट्स साहिब जो है वो कहाँ पर आके जो है चाय पी रहे हैं, और डोली चाय वाला वो भी कोई आम बंदा नहीं है, उसकी भी भाई बहुत फेमस बंदा है वो।
बस आपके सामने हालात है पाकिस्तान के पूरा कि मतलब किस तरह लोगों में मतलब इंसानियत तो रह नहीं ना गई बिल्कुल भी, हर चीज़ में झूठ है, इवन के बिजनेस में भी झूठ है।
मतलब यही उन्होंने किया ना कि हम आद, आम आदमी को ऐसे सपोर्ट करते हैं इंडिया के अंदर और आम आदमी को वैल्यू दे दी।
देखिए, इंडिया हमसे बहुत आगे निकल गया है, उन्होंने अपनी इकोनॉमी पे बहुत वर्क किया है और उन्होंने अपना गवर्नेंस सिस्टम काफ़ी देर से ठीक किया।
इसका सारा क्रेडिट जो है वो मोदी साहब का जाता है। मोदी साहब ने जैसे इंटरनेशनली अपने मुल्क को जो है रिकग्नाइज़ करवा दिया है, फिर उनको पूरे मुल्क को जो है वो एक कह दिया है कि भाई हमारा मुल्क बिल्कुल सेफ है, कोई भी दुनिया में आके जो है वो आके कुछ भी कर सकता है।
मेरे ख्याल से हम बिल्कुल भी इस्लामी नहीं है। <laughs> एक तो मज़हब को भी बहुत ज़्यादा अहमियत दी हुई है।
पिछले वाला वाक़या वैसे पता चला है कि हाँ हलवा वाला कि कितनी जाहिल अवाम है पाकिस्तान में, अनएजुकेटेड।
क्या है इंडिया, मैं जानना चाहूँगी क्या है इंडिया जो इंडिया दिखा नहीं रहा, क्योंकि हम सबको तो यही पता है कि वो उभरती हुई दुनिया की तीसरी बड़ी इकॉनमी बन रहा है, उसके मुल्क में डेवलपमेंट हो रही है, लोगों को राइट्स मिल रहे हैं।
It's an India जहाँ पे एक आम वेंडर जो है वो भी डिजिटल पेमेंट मेथड्स रख रहा है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, भारत के अंदर एक तस्वीर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है जिसे देखकर पाकिस्तानियों के सीने पर सांप लौट रहे हैं। दरअसल जो तस्वीर है वो बिल गेट्स की है और उन्होंने जो भारत के अंदर कोलकाता में जो डोली चाय वाला है उसके वहाँ पर जाकर उन्होंने चाय पी और जब ये तस्वीर दुनिया भर में बहुत ज़्यादा वायरल हो गई तो इसे देखकर जो पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन है ना वो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
बिल गेट्स इस वक्त इंडिया के विजिट पर हैं। जब भी बिल गेट्स जो है वो पाकिस्तान आते हैं तो पाकिस्तान के पावरफुल लोगों से मिलते हैं, लेकिन जब इंडिया जाते हैं तो इंडिया की आम अवाम से मिलते हैं। अब आप देखें कि सोशल मीडिया पर हर जगह एक ही तस्वीर वायरल हो रही है, वो बिल गेट्स की चाय वाले वेंडर पर चाय पीते हुए, जिसे डॉली चाय वाला कहा जा रहा है। क्या कहेंगे, बिल गेट्स ने तो यहाँ तक कह दिया कि इंडिया की चाय में भी इनोवेशन है।
मैं तो इस टाइम जब मैंने पिक्चर्स देखी, मैं तो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा शौक ही शायद ये पिक्चर देख के हुआ था कि भाई इंडिया का लेवल चेक कर लें कि बिल गेट्स साहिब जो है वो कहाँ पर आके जो है चाय पी रहे हैं, और डोली चाय वाला वो भी कोई आम बंदा नहीं है, उसकी भी भाई बहुत फेमस बंदा है वो। उसकी अगर आप कोई भी वीडियो उठा के देख लें तो मिलियन मिलियन व्यूज़ है उस बंदे के ऊपर, और उसका जो स्टाइल है वो पूरी दुनिया को उसने अट्रैक्ट किया है, और जैसे वो चाय को देता है वो बड़ा कमाल का है। लेकिन इसके ऊपर देखें कि बिल गेट्स अगर चाय वाले के पास वहाँ पे गया है तो इस मीन के इंडिया ने इतना एतबार पूरी दुनिया के ऊपर बना लिया है कि कोई भी कैसा भी, कैसी भी पर्सनालिटी है वो वहाँ पे जाके इजीली फ्रीडमली जो है घूम सकती है और उनको
एक पैगाम दिया है कि भाई इंडिया एक महफूज कंट्री है। अच्छा वकास, इससे पहले भी हमने देखा कि वहाँ पर जितने भी जो हैं फॉरेनर आते हैं या कोई भी टूरिस्ट आता है, वहाँ पर किसी मुल्क का प्रेसिडेंट आता है या मिनिस्टर आता है तो वो इंडिया में बड़ा सेफली, बड़ा फ्रीली मूव करता है। हमने पहले भी देखा कि फ्रांस के मिनिस्टर वहाँ पर सब्जी लेते हुए आम मार्केट में दिखाई दी, उनकी भी वीडियो बड़ी वायरल हुई, वो यूपीआई के ज़रिए पेमेंट करते हुए दिखाई दी। और बिल गेट्स ने भी इंडिया के यूपीआई सिस्टम की तारीफ़ की है कि इंडिया ने अपनी पेमेंट का मेथड जो है वो टोटली जो है डिजिटल कर लिया है।
बिल्कुल, ये इसका सारा क्रेडिट जो है वो मोदी साहब का जाता है। मोदी साहब ने जैसे इंटरनेशनली अपने मुल्क को जो है रिकॉग्नाइज करवा दिया है, फिर उनको पूरे मुल्क को जो है वो एक कह दिया है कि भाई हमारा मुल्क बिल्कुल सेफ है, कोई भी दुनिया में आके जो है वो आके कुछ भी कर सकता है। इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन इंसान जो है वो आके एक ढाबे वाले से चाय पी रहा है। It's mean के उन्होंने बता दिया, मोदी साहब ने नहीं बताया बल्कि अब तो दूसरे लोग जो है बड़े बड़े आके ये जो है वो साबित कर रहे हैं कि भाई वाकई जो है इंडिया का मुल्क जो है वो बड़ा सेफ है और जो कि हमारे मुल्क में अगर कोई भी आता है पाकिस्तान में तो वो बिल्कुल भी सिक्योर जो है वो सेफ महसूस नहीं करते।
बिल गेट्स जब पाकिस्तान में आते हैं तो पावरफुल लोगों से मिलते हैं, इंडिया में भी पावरफुल लोगों को मिलते हैं, ये नहीं कि इंडिया में नहीं मिलते, लेकिन इंडिया कैसे मार्केट कर रहा है अपने आम आदमी को कि एक टी वेंडर था डॉली चाय वाला, बिल गेट्स जो कि बहुत बड़े टेक जायंट हैं, और वो उसके पास गए और कहा कि जी वन चाय प्लीज़, ठीक है जी। आ, वो डॉली जो है वो overnight you know he became an internet sensation. और डॉली बेचारे को क्या पता कि ये बिल गेट्स है या ये क्या काम करता है, इसने माइक्रोसॉफ्ट के लिए क्या किया, वो तो अपना काम धंधा करता है बेचारा। And obviously he is good at whatever he is doing. और मैं बड़ा खुश हूँ डॉली को देख के कि डॉली तो बड़ा फैशनेबल बंदा है, मतलब नॉर्मली uh, जो it means कि आपको खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए in whatever circumstances you are. और uh, ये जो uh, जो डॉली साहब ने किया है कि uh, जिस अंदाज में वो थे, uh, वो पहली तो बात है वो समझ नहीं पाए ये कौन है, लेकिन नरेंद्र मोदी से तो वो मिले ही मिले बिल गेट्स, लेकिन वो आम आदमी को भी मिलते हैं। बिल गेट्स आम आदमी को पाकिस्तान में क्यों नहीं आके मिलते? पाकिस्तान के पास क्यों कुछ ऐसा नहीं है जो हम बिल गेट्स को आम आदमी दिखा सकें? एक वो आरफा करीम थी पाकिस्तान की एक लड़की, यंग लड़की जो कि बेचारी फौत हो गई for one reason or the other. मुझे अभी थोड़ी देर पहले जो क्योंकि साजिद तारड़ साहब आजकल इंडिया में हैं, तो उन्होंने पिक्चर भेजी और उन्होंने कहा देखो ये चाय वाला है और मैंने इससे चाय ली है और यहाँ से मैंने ये आ, पेमेंट की है।
यानी कि हमारे मुल्क में इतनी भी तरक्की नहीं है कि हम बता पाएँ किसी को कि यार हम इस फील्ड में बहुत आगे हैं आप लोगों से। तो आपको क्या लगता है कि भारत में अगर कोई भी जाता है तो वो उनकी तारीफ क्यों करता है?
मेरे माइंड में तो उनके ज़रा ये है कि उनकी ज़रा कंट्री थोड़ी बड़ी है और मतलब बहुत बड़ी है, डेवलप थोड़ी बहुत डेवलप्ड है पाकिस्तान की निस्बत, थोड़ी बहुत मतलब मतलब पाकिस्तान की निस्बत है।
ये बहुत डेवलप्ड है, बहुत डेवलप्ड है, पाँचवें नंबर पे तो वो आ गए हैं दुनिया में।
जी।
हाँ, आपको क्या लगता है, कुछ पता है आपको भारत के बारे में?
भारत के बारे में यही कि वो लोग मतलब दिन ब दिन आगे बढ़ रहे हैं। अब जैसा कि दुबई में उन लोगों ने अपना मंदिर बना लिया और पाकिस्तान वालों को देख लो, हम जहाँ कल थे वहाँ ही आज है, बल्कि पहले से भी पीछे जा रहे हैं।
हाँ, कोई यहाँ बेचारा विजिट करने के लिए आ जाए तो वो कैसा इंप्रेशन लेके जाएगा?
नहीं, बिल्कुल अगर तो विज़िट करना है तो थो, थोड़ा बहुत वहाँ से हो सकता है कि मतलब नॉर्दर्न एरियाज़ वगैरह विज़िट कर ले तो थोड़ा उसका माइंड फ्रेश हो सकता है, अदरवाइज़ ये हाँ ये हाँ लाइट वहाँ पे भी नहीं आती।
हाँ, बर्फबारी होती है बस वहाँ पे, लेकिन लाइट वहाँ पे भी नहीं आती।
लाइक वो है ज़रा थोड़ा साफ़ सुथरा इस्लामाबाद टाइप इस तरह की, ये लाहौर और कराची, कराची तो बिल्कुल भी नहीं, दूर दूर तक नहीं।
हाँ, लेकिन आपको क्या लगता है यहाँ पर हमने एजुकेशन में या दूसरे डिपार्टमेंट्स में कितने बजट नाफिज किए हैं या कितने हम लोग आगे बढ़े हैं? मेडिकल की बात, आप लोग स्टूडेंट हो ना, एजुकेशन पे बात कर लेते
ये यहाँ पे स्टडी मेडिकल करना, डॉक्टर बनना पाकिस्तान में बहुत मुश्किल है, इसलिए लोग पाकिस्तान छोड़ के आउट ऑफ कंट्री जा रहे हैं डॉक्टर बनने के लिए।
इस बारे में बात कर रहे हैं कि क्या इंडिया कितना ही पीसफुल कंट्री है कि बिल गेट्स गए वहाँ चाय पी एक ढाबे पे और आ भी गए, नथिंग, कोई क्राउड नहीं, कोई इशू नहीं क्रिएट हुआ।
मे बी पाकिस्तान में ये है कि लाइक एक चीज़ की ना बहुत हाइप क्रिएट कर देते हैं हम, ठीक है, लाइक हमारे लिए वो चीज़ बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन अगर इंडिया में कोई इस तरह की पर्सनैलिटीज़ आ रही हैं तो उनके लिए ये चीज़ नॉर्मल है और वो इस तरह से हाइप क्रिएट नहीं करते जिस तरह के पाकिस्तान में होता है। और अगर इधर हाइप क्रिएट हो जाती है तो लोग ये समझते हैं कि जैसे पता नहीं क्या हो गया। लाइक फॉर एग्जांपल अगर लाइक रोड पे भी अगर कुछ हो गया ना तो सौ लोग आके रुक जाएंगे कि यार इधर क्या हो गया, बट दूसरे ममालिक में इस तरह बिल्कुल भी नहीं है। तो I think that is the point.
तो आपको क्यों लगता है बिल गेट्स ने कहा है कि इंडिया वो कंट्री है जो लो प्राइसेस पे हाई लेवल वैक्सीन्स बनाता है, बहुत आला मयार की वैक्सीन्स और मेडिसिन तैयार करता है, क्यों नहीं है ऐसा कुछ पाकिस्तान में?
I think ये तो गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है ना कि वो किस तरह इस चीज़ को लेके चल रहे हैं, वो किस तरह बजट को लेके चल रहे हैं। अगर वो अपना बजट ही नहीं मैनेज कर पा रहे तो वो इस चीज़ को किस तरह मैनेज कर सकते हैं।
सही, बिल गेट्स ने कहा है कि वो वहाँ इन्वेस्ट भी करेंगे। आपको नहीं लगता पाकिस्तान में यहाँ ऐसा कुछ होना चाहिए कि यहाँ भी ऐसे लोग इन्वेस्टमेंट करें, तभी तो हम डेवलपमेंट की तरफ बढ़ेंगे?
I think यही है ना कि जब तक अब जैसे वो आईएमएफ को लोन की बात अगर हम कर लेते हैं, जब तक ये वो लोन ही नहीं पूरे कर पाएंगे तो वो किस तरह कोई बंदा आके दोबारा इन्वेस्ट इन पे करेगा।
हाँ जी।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तानी पब्लिक का जो रिएक्शन है वो यहाँ पर देखा है, और इस वीडियो के अंदर आपने दो तीन प्रकार की अलग अलग वीडियो क्लिप देखी है जहाँ पर सभी लोग एक बात मेंशन कर रहे हैं कि ये जो बड़ी पर्सनालिटी है, जो बड़े लोग हैं, वो जब पाकिस्तान के विजिट पर आते हैं तो वो ऐसे आम आदमी से नहीं मिलते हैं, ऐसे खुले में नहीं घूमते हैं, वो बड़े बड़े लोगों से मिलते हैं, पूरी टाइट सिक्योरिटी में रहते हैं। लेकिन जबकि भारत के अंदर तो ऐसा देखने को नहीं मिला।
जो बिल गेट्स हैं, जो माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं, वो ऐसे ही नॉर्मल एक ठेले वाले के वहाँ पर जाते हैं जो डोली चाय वाले के नाम से हैं, और वहाँ पर जाकर कहते हैं कि वन चाय प्लीज़, वन टी प्लीज़। तो वहाँ पर इस तरीके से जो है ना यहाँ पर वीडियो के अंदर बातें की जा रही हैं। तो इस पर अगर मैं अपनी बात करूँ तो देखिए पाकिस्तान का जो कंपैरिजन है ना वो आप भारत के साथ में ना करें, क्योंकि भारत का जो माहौल है और पाकिस्तान का जो माहौल है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो भी बड़ी पर्सनालिटी पाकिस्तान के विजिट पर जाते हैं उनको एक डर ज़रूर रहता है कि पता नहीं का उनके साथ मार्केट के अंदर खुले में पता नहीं क्या हो जाए, कहाँ कुछ हो जाए, कहीं बम ब्लास्ट ना हो जाए। लेकिन भारत के अंदर ये खतरा नहीं होता है, वो अपने आप को सेफ यहाँ पर महसूस करते हैं। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।